बच्चों, मैंने आपको बॉडी पार्ट लर्न कराए थे। अब मैं आपको वही बॉडी पार्ट बुक में लर्न कराऊँगी तो आपको और अच्छे से लर्न हो जाएँगे। ये एक बॉडी है, ह्यूमन बॉडी, ठीक है। ये एक ह्यूमन बॉडी है, इसमें अलग-अलग पार्ट होते हैं। देखिए, hand, leg, stomach, eyes, nose, ये अलग-अलग पार्ट होते हैं और इनको अलग-अलग नामों से जानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये पूरा हमारा होता है फेस, ये होता है एक फेस। तो इस फेस में, इस फेस में अलग-अलग पार्ट होते हैं, फेस में भी अलग-अलग पार्ट होते हैं। जैसे ये हमारी आइस, ये देखिए, ये हमारी आइस, ठीक है। आइस का यूज़ मैंने बताया था। आइस का यूज़ क्या होता है, हम किसी भी चीज़ को देखते हैं तो आइस का यूज़ करते हैं, ठीक है। किसी भी चीज़ को देखने के लिए हमें आइस का यूज़ करना होता है, हमें आई का यूज़ करना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले है हमारा हेयर, ये हमारा हेयर। और आपको पता है हेयर का कलर कैसा होता है? हेयर का कलर होता है ब्लैक, हेयर का कलर होता है ब्लैक। एंड ये है हमारी आईब्रो, हमारी आईज के जस्ट ऊपर होती है हमारी आईब्रो। तो आईब्रो का कलर कैसा होता है? आईब्रो का कलर भी ब्लैक होता है, ठीक है। और आईब्रो और हेयर के बीच में ये जो पार्ट होता है, इस पार्ट को बोलते हैं हम फोरहेड। क्या बोलते हैं? फोरहेड, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी नोज, नेक्स्ट है हमारी नोज। और नोज का यूज मैंने आपको बताया था, नोज का यूज होता है स्मेल के लिए। किसी भी चीज को, किसी भी चीज की हम स्मेल लेते हैं, सूंघते हैं, तो किसका यूज करते हैं? नोज का। Very good. नेक्स्ट है हमारी लिप, ये देखिए, ये हमारे लिप। आपको पता है हमारे लिप्स का कलर कैसा होता है? लिप्स का कलर कैसा होता है? लिप्स का कलर होता है पिंक। लिप्स का कलर होता है पिंक। एंड हमारी आईज का कलर कैसा होता है? ये आईज में, ये आईज का कलर ब्लैक होता है, ब्राउन होता है, ब्लू भी होता है, अलग-अलग कलर होते हैं।
तो ये हमारी लिप एंड नेक्स्ट है हमारे टीथ। क्या है हमारे टीथ? आपको टीथ का यूज़ पता है? टीथ का यूज़ क्या होता है? टीथ का यूज़ होता है किसी भी चीज़ को हम जब खाना खाते हैं, किसी भी चीज़ को चबाने के लिए, कट करने के लिए, जब भी खाना खाते हैं या कोई भी चीज़ खाते हैं, ठीक है, तो उसको चबाते हैं, कट करते हैं, किसके यूज़ से? टीथ के यूज़ से, ठीक है। ये हमारे टीथ। और आपको पता है टीथ का कलर कैसा होता है? हमारे टीथ का कलर होता है वाइट। हमारे टीथ का कलर वाइट होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी फिंगर। ये हमारी फिंगर, ठीक है, ये हमारी फिंगर। और ये हमारा हैंड होता है और हमारे हैंड में, एक हैंड में फोर फिंगर एंड एक थंब होता है। एक थंब होता है और फोर फिंगर होते हैं। और पता है आपको फिंगर का यूज़ क्या होता है? आपको फिंगर का यूज़ पता है? जब हम किसी भी, जब हम लिखते हैं, जैसे छोटा आ, ये देखिए हमने लिखा छोटा आ, तो हमें कोई भी चीज़ लिखने के लिए हमें किसका यूज़ करना होता है? फिंगर और थंब का यूज़ करते हैं। हम लिखने के लिए फिंगर और थंब का यूज़ करते हैं ना, ठीक है। नेक्स्ट है एल्बो। एल्बो, एल्बो मीन्स कोहनी। एल्बो मीन्स कोहनी। ये है हमारी नेक। नेक्स्ट है नेक। नेक मीन्स गर्दन। ये है हमारी चिन। ये हमारे माउथ से नीचे, जस्ट नीचे होती है चिन। एंड आपको पता है ये क्या होता है? ये होता है शोल्डर। शोल्डर, आप अपना बैग हैंग करते हैं ना शोल्डर पर, ये है shoulder. And ear, ear means कान। हम सुनने के लिए कान का यूज़ करते हैं, ठीक है, सुनने के लिए कान का यूज़ होता है। नेक्स्ट है स्टमक। नेक्स्ट है स्टमक। स्टमक माने पेट, ठीक है, स्टमक। नेक्स्ट है लेग।
पैर। हमारी जो पैर की उंगली होती है, उंगली और अंगूठा, उसको बोलते हैं टो। क्या बोलते हैं? टो। नेक्स्ट, ये होता है टकना, घुटना। इसको बोलते हैं नी। नी माने घुटना या टकना। ठीक है, ये हमारी Body Parts है। ऐसे ही आपको लर्न करना है। ये है। ओके।